हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार आप सभी को, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। तो दोस्तों आज है 2 फरवरी, तो हम लोग यहाँ पर आज 28 जनवरी से 2 फरवरी के झारखंड के महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो जुड़ जाइए सभी लोग, सभी को गुड मॉर्निंग। और दोस्तों पिछले कुछ 2-3 दिनों से क्लासेस बंद थी क्योंकि मैं गांव गया हुआ था कुछ निजी कारण से और मेरे कुछ निजी काम थे जिसकी वजह से गांव जाना पड़ा, तो यहाँ पर 2-4 दिन क्लासेस जो है वो बंद थी। लेकिन अब आपको रेगुलर बेसिस पे हम लोग यहाँ पर क्लासेस जो है वो मिलेंगी आपको, और हम लोग Daily Current Affairs क्वेश्चंस भी हम लोग यहाँ पर देखा करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देर न करते हुए आज की CURRENT AFFAIRS से हम लोग शुरुआत करते हैं। और आप सबको आ, हमने कल जो है बताया था कि JSSC की सारी विज्ञापन रद्द हो गई है, तो बिल्कुल भी होपलेस होने की जरूरत नहीं है, निराश होने की जरूरत नहीं है। थोड़े सा, थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन चीज़ें फिर जो है वो एग्जाम की ओर चल पड़ेंगी, ठीक है। तो इसलिए आपको बिल्कुल भी हड़बड़ाना नहीं है, चिंता नहीं करना है। आप थोड़ा सा धैर्य बनाकर अपनी तैयारी जो है वो जारी रखिए और चीज़ें फिर सब सही हो जाएंगी, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा देर नहीं लगने वाला है क्योंकि नियमावली बनकर लगभग तैयार है और राज्य सरकार द्वारा कभी भी हो सकता है कि उसे लागू कर दिया जाए और फिर से ये जो एग्जाम का प्रोसेस है वो शुरू हो जाए। तो इसलिए इस जो अभी पीरियड है जो चल रहा है उसमें आपको थोड़ा सा धैर्य रखकर अपनी तैयारी, बेहतरीन तैयारी करनी है, ठीक है। तो चलिए देर न करते हुए हम लोग यहाँ पर आज के महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर देखते हैं। और आज का यहाँ पर जो पहला प्रश्न है वो है झारखंड राज्य के जो 80 उत्कृष्ट विद्यालय हैं उनके प्राध्यापकों को, ठीक है, उनके प्रिंसिपल्स को झारखंड के किस संस्थान द्वारा प्रशिक्षित किया गया है, ठीक है, कि उनको किस संस्थान के द्वारा ट्रेंड कराया गया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर वो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, आईआईएम रांची के द्वारा। किसके द्वारा? आईआईएम रांची के द्वारा। जैसा कि आप सबको पता होगा या आपको जानकारी होनी चाहिए कि झारखंड राज्य सरकार के द्वारा, ठीक है, झारखंड राज्य सरकार के द्वारा यहाँ पर उत्कृष्ट विद्यालय का जो है वो यहाँ पर निर्माण किया जा रहा है, यानी स्थापित किए जा रहे हैं उत्कृष्ट विद्यालय, ठीक है। स्कूल्स ऑफ एक्सीलेंस जो है वो डेवलप किए जा रहे हैं राज्य सरकार के द्वारा, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। तो उन सभी जो भी यहाँ पर स्कूल्स ऑफ एक्सीलेंस होंगे, उत्कृष्ट विद्यालय होंगे, उन सभी विद्यालयों में जो प्रधानाध्यापक होंगे उनको एक अलग से ट्रेनिंग दी जा रही है। और ट्रेनिंग इसलिए दी जा रही है क्योंकि वो स्कूल जो है वो और स्कूलों से क्या, क्या अलग होगा उसमें, वो क्वालिटी उसमें होनी चाहिए, उस तरह के वहाँ पर शिक्षक होने चाहिए। इसलिए उन सभी शिक्षकों को, प्रधानाध्यापकों को, प्रिंसिपल्स को, सभी को जो है वो ट्रेंड किया जा रहा है। तो इसी ट्रेंड जो यहाँ पर जो संस्थान कर रही है झारखंड में वो आईआईएम रांची कर रही है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में देख लेते हैं कि आखिर इसमें क्या बातें सामने निकल कर आ रही हैं, ठीक है। तो झारखंड के अति उत्कृष्ट विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों को आईआईएम रांची में प्रशिक्षित किया गया है। इस प्रशिक्षण के माध्यम से प्रधानाध्यापकों एवं प्रभारी प्रधानाध्यापकों में नेतृत्व क्षमता का विकास किया गया है। साथ ही उत्कृष्ट विद्यालयों का संचालन किस तरह से करना है जिससे अन्य विद्यालयों से यह अलग हो सके और यहाँ पढ़ने वाले बच्चों का विकास हो सके, इसकी जानकारी दी गई है। ठीक है, तो ये जो उत्कृष्ट विद्यालय है यहाँ पर किस तरह से जो है वो यहाँ पर पढ़ने पढ़ाने का क्या तरीका रहेगा, वो चीजें यहाँ पर क्या अलग रहेंगी और स्कूलों से, इसके लिए यहाँ पर ट्रेनिंग दी गई है। राज्य के जो 80 उत्कृष्ट विद्यालय हैं वो उनके प्रधानाध्यापकों को प्रशिक्षण के बाद प्रखंड स्तर के 325 स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को 5 दिवसीय प्रशिक्षण शुरू किया जाएगा। तो फिलहाल जो राज्य के 80 उत्कृष्ट विद्यालय घोषित किए गए हैं उस उन्हीं जो स्कूलों के जो प्रिंसिपल्स हैं, प्रधानाध्यापक हैं, उन्हीं को अभी फिलहाल ट्रेनिंग दी गई है। आने वाले दिनों में प्रखंड स्तर के जो यहाँ स्कूल होंगे उनको यहाँ पर भी जो है वो प्रशिक्षण दिया जाएगा, ट्रेनिंग दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर आईआईएम रांची आया है, तो आईआईएम रांची के बारे में भी जान जाइए। आईआईएम रांची जो है वो कहाँ पर स्थित है, जैसा कि आप सबको नाम से पता चल रहा होगा आईआईएम रांची, तो ये कहाँ पर स्थित है? ये रांची में स्थित है। कहाँ पर स्थित है ये? ये रांची में स्थित है। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? ठीक है, इसकी स्थापना जो है वो कब हुई थी? इसकी स्थापना जो है वो कब हुई थी? ठीक है, आप सब कमेंट करके बताइए इसकी स्थापना जो है वो कब हुई थी, इसकी स्थापना कब की गई थी, आप सब कमेंट करके बताइए। ठीक है, इसकी स्थापना जो है वो कब की गई थी? तो इसकी स्थापना जो हुई थी दोस्तों वो 15 दिसंबर 2009 को शुरू हुई थी। ठीक है, 15 दिसंबर 2009 को इसकी जो है वो स्थापना हुई थी। ठीक है, 15 दिसंबर 2009 को इसकी स्थापना हुई थी और क्लासेस जो यहाँ पर शुरू हुई थी वो वर्ष 2010 में शुरू हुई थी। ठीक है, वर्ष 2010 में यहाँ पर क्लासेस शुरू हुई थी। ये कहाँ पर स्थित है? इसका जो मुख्यालय है वो रांची में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, झारखंड में एनीमिया नियंत्रण के लिए राज्य के कितनी उम्र तक के सभी बच्चों की का जो ब्लड है उसकी जांच की जाएगी, खून की जांच की जाएगी। सभी बच्चों के कितने से कितने उम्र तक के बच्चों का जो है वो ब्लड सैंपल कलेक्ट किया जाएगा, उनका टेस्ट किया जाएगा। तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर वो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। छह माह से जो नौ वर्ष तक के बच्चे होंगे उन सभी बच्चों का जो है वो ब्लड टेस्ट किया जाएगा, खून की जांच की जाएगी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए जो होगा वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। झारखंड में एनीमिया को एनीमिया से नियंत्रण के लिए यहाँ पर जो है वो ये कार्य किए जा रहे हैं। ठीक है, तो झारखंड राज्य में एनीमिया नियंत्रण के लिए राज्य के छह माह से नौ वर्ष तक के बच्चों में खून की जांच की जाएगी ताकि बच्चों में खून की कमी का पता लगाते हुए एनीमिया की स्क्रीनिंग किया जा सके। ठीक है, तो ब्लड सैंपल के माध्यम से यहाँ पर क्या किया जाएगा, उनका यहाँ पर एनीमिया का जांच किया जाएगा। इसके लिए राज्य भर में कार्यरत सभी एएनएम को डिजिटल हीमोग्लोबिनोमीटर जो है वो उपलब्ध कराया जा रहा है। ठीक है, तो ये जो है इंस्ट्रूमेंट हीमोग्लोबिनोमीटर, तो ये जो है यहाँ पर उनको उपलब्ध कराया जा रहा है। ठीक है, एनीमिया का पता लगाने के लिए जो है वो यहाँ पर हीमोग्लोबिनोमीटर जो दिया जा रहा है से बच्चों के खून की जांच करेगी। इसमें जिन बच्चों में खून की कमी पाई जाएगी उनका इलाज कुपोषण उपचार केंद्र माल न्यूट्रिशन सेंटर में किया जाएगा। ठीक है, और हाल ही में यहाँ पर जो है वो national family health survey report जारी की गई है 2019 और 2021 का। ठीक है, तो उसके अनुसार राज्य में जो छः माह से यहाँ पर नौ उनसठ माह तक, यानी कि जो पाँच वर्ष से कम तक के बच्चे हैं, ठीक है, जो छः माह से पाँच वर्ष तक के कम उम्र के जो बच्चे हैं उनकी आयु के लगभग सड़सठ फीसदी, ठीक है, यानी कि 67% बच्चे एनीमिया के शिकार हैं। हालांकि जो वर्ष 2015-16 में N F S H S जो आया था four number national family health survey वर्ष 2015-16 का, उसकी तुलना में करीब तीन फीसदी की कमी दर्ज की गई है। ठीक है, तो जो पिछला यहाँ पर सर्वे आया था नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, उससे यहाँ पर फिलहाल तीन फीसदी इसमें कम दर्ज किया गया है आंकड़ों के मुताबिक। ठीक है, तो यहाँ पर सभी बच्चों का जो है वो छः माह से जो यहाँ पर नौ वर्ष तक के बच्चे होंगे उन सभी बच्चों का यहाँ पर ब्लड सैंपल जो है वो लिया जाएगा एनीमिया की जांच के लिए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है, थोड़ा सा छोटा आपको दिख रहा होगा, आप यहाँ पर स्क्रीन को वाइड कर लीजिएगा क्योंकि ये फंट जो है वो छोटा हो गया। थर्ड नंबर यहाँ पर क्वेश्चन है, हाल ही में 23 जनवरी 2023 को झारखंड के किस वीर शहीद के नाम पर अंडमान निकोबार के एक द्वीप का नाम एक्का द्वीप रखा गया है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर, और ये जो है वो यहाँ पर केंद्र सरकार के द्वारा ये स्टेप लिया गया है। तो ये जो है वो यहाँ पर क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है आपसे वो है कि हाल ही में 23 जनवरी 2023 को झारखंड के किस वीर शहीद के नाम पर अंडमान निकोबार के एक द्वीप का नाम एक्का द्वीप रखा गया है। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर वो ऑप्शन नंबर सी जो होगा यहाँ पर वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो ये है अल्बर्ट एका, ठीक है, परमवीर चक्र विजेता जो है अल्बर्ट एका, उनके नाम पर, ठीक है, वीर शहीद अल्बर्ट एका के नाम पर अंडमान निकोबार का एक द्वीप का जो नाम रखा गया है वो क्या रखा गया है, एक्का द्वीप रखा गया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो होगा वो सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए इस संबंधित जो भी यहाँ पर महत्वपूर्ण फैक्ट्स निकल कर आ रहे हैं वो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। ठीक है, तो 23 जनवरी को ये घोषणा की गई थी आ, केंद्र सरकार के द्वारा, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा यहाँ पर इसकी घोषणा की गई है कि देश के अमर शहीद परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह के 21 सबसे बड़े और अंडमान द्वीपों का नामकरण किया गया है। ठीक है, तो अंडमान यहाँ पर निकोबार के जितने सारे द्वीप है उन सभी का नामकरण किया गया है। और उसमें से एक जो है वो झारखंड से भी बिलोंग करते हैं, परमवीर चक्र विजेता, ठीक है, वो है अल्बर्ट एक्का और उन्हीं के नाम पर जो है वो यहाँ पर रखा गया है। इसमें से एक द्वीप झारखंड के परमवीर चक्र विजेता लांस नायक अल्बर्ट एक्का का नाम भी शामिल है। ठीक है, अल्बर्ट एक्का का जो जन्म हुआ था वो 27 दिसंबर 1942 को झारखंड के गुमला जिले के जारी गांव में हुआ था। उन्होंने सन उन्नीस सौ बासठ में सेना के बिहार रेजिमेंट से अपना सैनिक जीवन शुरू किया और साल 1971 में भारत पाक युद्ध में शहीद हो गए थे वो। ठीक है, और भी इनके बारे में यहाँ पर देख लीजिए, साल 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध में अल्बर्ट एक्का ने वीरता, शौर्य और सैनिक हुनर का प्रदर्शन करते हुए अपने इकाई के सैनिकों की रक्षा की और उनके हाथ में गंगा सागर के पास जो यहाँ पर कहिए कि भारतीय सेना का मोर्चा था, इसी दौरान पता चला कि रेलवे स्टेशन पर एक सौ पैंसठ पाकिस्तानी घुसपैठ अड्डा जमाए हुए हैं। तो 3 दिसंबर को रेलवे स्टेशन पार करने के दौरान पाकिस्तानी सेना के संतरी ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन भारतीय सैनिकों ने संतरी को मारकर दुश्मन के इलाके में जा घुसे और पाकिस्तानी सैनिकों ने एलएमजी बंकर से भारतीय सैनिकों पर जवाबी फिर कार्रवाई की और अल्बर्ट एक्का ने अपने ग्रेनेड एलएमजी में डाल और पाक सेना का पूरा बंकर उसमें उड़ा दिया था। ठीक है, इसके बाद भारतीय सैनिकों ने पैंसठ पाक सैनिकों को मार गिराया, जबकि 15 को कैद कर लिया गया था और रेलवे के जो आउटर सिग्नल पर कब्जा करने के बाद वापस आने के दौरान टॉप टावर के ऊपर खड़े पाक सैनिकों ने अचानक मशीन गन से भारतीय सैनिकों पर हमला कर दिया। इसमें 15 भारतीय सैनिक शहीद हुए। यह देख अल्बर्ट एक्का टॉप टावर पर चढ़ गए और मशीन गन को कब्जे में लेकर दुश्मनों को गोलियों से छलनी कर दिया और इस दौरान उन्हें भी करीब 25 गोलियां लगी और जहां उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। ठीक है, तो ये अल्बर्ट एक्का परमवीर चक्र विजेता अल्बर्ट एक्का झारखंड से बिलोंग करते हैं, झारखंड के गुमला जिले से। उन्हीं के नाम पर जो है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एक द्वीप का जो नाम है वो अल्बर्ट एक्का के नाम पर रखा गया है और उस द्वीप का जो नाम रखा गया है वो एक्का द्वीप रखा गया है। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। इसकी घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 23 जनवरी 2023 को की है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, वो है हाल ही में 23 जनवरी 2023 को लघु कथा संग्रह माटी की खुशबू और काव्य संग्रह भावनाओं के रंग का लोकार्पण किया गया है। यह पुस्तक किनके द्वारा लिखा गया है? ठीक है, तो एक काव्य संग्रह है और एक लघु कथा है, तो ये जो पुस्तकें हैं वो किनके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर वो ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि एक पुस्तक रंजना वर्मा के द्वारा लिखा गया है और दूसरा जो पुस्तक है वो रेणु झा के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में देख लेते हैं। तो हाल ही में 23 जनवरी दो को सुभाष चंद्र बोस की जयंती के अवसर पर अंतर्राष्ट्रीय साहित्य कला संस्कृति न्यास साहित्य उदय के बैनर तले रंजना वर्मा द्वारा लिखी गई पुस्तक लघु कथा संग्रह माटी की खुशबू और रेणु झा रेणुका का जो काव्य संग्रह है भावनाओं के रंग, उसका विमोचन किया गया है। ठीक है, तो जो पुस्तक लघु कथा संग्रह है माटी की खुशबू, उसके जो लेखिका है वो कौन है, तो वो है रंजना वर्मा। और जो काव्य संग्रह है भावनाओं के रंग, वो जो लिखा गया है पुस्तक वो रेणु झा रेणुका द्वारा लिखा गया है। ठीक है, तो ये यहाँ पर याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है हाल ही में जारी national family health survey NFHS 5 की ताजा रिपोर्ट के अनुसार 1000 पुत्र पर कितनी पुत्रियां जन्म ले रही हैं। ठीक है, तो वर्तमान में यहाँ पर जो है वो हाल ही में आ, ये आ, रिपोर्ट आया है national health family health survey, और इस रिपोर्ट के अनुसार राज्य में यानी कि कहिए कि पुरुषों का जन्म यानी कि लड़कों का जन्म और लड़कियों का जो जन्म है, लिंगानुपात जो है, सेक्स रेशियो जो है वो क्या यहाँ पर रहा है। ठीक है, इस रिपोर्ट में क्या बातें सामने निकल कर आ रही हैं, तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर वो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यानी कि अगर यहाँ पर मेल जो है जन्म ले रहे हैं आ, कितना 1000, तो जो फीमेल है यानी कि जो लड़कियां हैं यानी कहिए कि पुत्रियां हैं वो 899 यानी कि 899 यहाँ पर जो है वो जन्म ले रहे हैं। यानी कि सेक्स रेशियो की बात करें, इस रिपोर्ट के अनुसार हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, इस रिपोर्ट के अनुसार सेक्स रेशियो की बात करें तो मेल अगर 1000 है, ठीक है, मेल अगर 1000 है तो जो फीमेल है वो 899 है। ठीक है, इतने जो है वो यहाँ पर आ, आ, यहाँ पर जन्म ले रहे हैं, बर्थ इनका हो रहा है। ठीक है, तो ये सेक्स रेशियो है यहाँ पर फिलहाल जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो फाइव यहाँ पर जारी किया गया है, यानी कि वर्ष 2019-21 का ये सर्वे जो है वो जारी किया गया है। ठीक है, वर्ष 2019-21 का ये सर्वे आया है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे। इस सर्वे में जो बातें सामने निकल कर आ रही हैं सेक्स रेशियो के बारे में, तो वो 1000 पुरुषों पर 899 महिलाएं हैं। चलिए हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में इससे संबंधित यहाँ पर महत्वपूर्ण फैक्ट्स देख लेते हैं। तो हाल ही में वर्ष 2019-21 national family health survey NFHS जो है 5 की ताजा रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट के अनुसार 1000 बेटे पर मात्र 899 बेटियां राज्य में जन्म ले रही हैं। वर्ष 2015-16 में यह आंकड़ा 919 था, यानी कि वर्ष 2015-16 में यानी कि जो महिलाएं थी ज्यादा जन्म ले रही थी उस टाइम, ठीक है, 1000 पर कितना थी, 919 थी। अभी जो है वो कितना हो गया है, 1000 पर वो 899 हो गया है, ठीक है, 899 हो गया है। तो 20 का यहाँ पर अंतर जो है वो पिछले 4-5 सालों में अंतर देखा जा रहा है, ठीक है, इस रिपोर्ट के माध्यम से। चिंता की बात यह है कि शहरी क्षेत्र में शिक्षा और जागरूकता के बावजूद पिछले 5 सालों में नवजात के लिंगानुपात की स्थिति खराब हो गई है। इस रिपोर्ट के अनुसार शहर में 1000 बेटों पर 781 बेटियां जन्म लेती हैं, वहीं ग्रामीण इलाकों में 1000 बेटों पर 926 बच्चियां जन्म लेती हैं। तो इस रिपोर्ट के अनुसार अगर हम लोग यहाँ पर देखें, ठीक है, तो ये रिपोर्ट जो जारी की गई है वो शहरों में और भी यहाँ पर स्थिति नाजुक है, ठीक है, ग्रामीण के मुकाबले शहरों में, जबकि यहाँ पर शिक्षा है, लोग जागरूक है, फिर भी यहाँ पर बेटियां जो है वो जन्म कम ले रही हैं। और यहाँ पर शहरों की बात करें तो शहरों में जो जन्म हो रहा है, ठीक है, शहरों में जो जन्म हो रहा है वो 781 मात्र हो रहा है 1000 पुरुषों पर। तो अगर शहरों की बात करें तो 1000 पर 781 महिलाएं हैं। तो ये शहरों का हाल है, जबकि ग्रामीण का थोड़ा अच्छा बेहतर है उनका। देख लीजिए 1000 पुरुषों पर 926 है, तो ये थोड़ा बेहतर है ग्रामीण इलाकों में, लेकिन शहरों में यहाँ पर ये स्थिति चिंताजनक है, मात्र 781 यहाँ पर बेटियां जन्म ले रही हैं। इस रिपोर्ट में राज्य के 7 जिलों की स्थिति जो है पिछले रिपोर्ट के अनुसार बेहतर हुई है। इसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो डिटेल्स में बता दूंगा। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो वर्ष 2019-21 के लिए आया है, हाल ही में यहाँ पर जारी किया गया है, तो उसका एक हम लोग अलग से डिटेल्स वीडियो जो है वो हम लोग देखेंगे, क्लास उसका अरेंज करेंगे, ठीक है, उसमें हम लोग जो है वो देखेंगे सारी चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पर ये इस रिपोर्ट में राज्य के जो 7 जिले हैं उनका कुछ इस, इस बेहतर स्थिति हुआ है पिछली रिपोर्ट के मुकाबले। तो ये यहाँ पर इस रिपोर्ट के माध्यम से सारी बातें सामने निकल कर आ रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है वो है कि हाल ही में 23 जनवरी 2023 को नाबार्ड झारखंड क्षेत्रीय कार्यालय के मुख्य महाप्रबंधक कौन नियुक्त किए गए हैं, ठीक है। तो नाबार्ड है, नाबार्ड आप, आप सबको पता होगा, नाबार्ड का जो फुल फॉर्म है वो क्या है, नेशनल बैंक फॉर, ठीक है, इसका जो फुल फॉर्म है वो क्या है, तो यहाँ पर देख लीजिए नेशनल बैंक फॉर, ठीक है, नेशनल, आपको ये सब सारी बातें जो है वो पता होनी चाहिए आपको। नेशनल बैंक फॉर, ठीक है, national bank for agriculture and rural development, ठीक है, एग्रीकल्चर, ठीक है, एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, ये जो इसका फुल फॉर्म है, ठीक है, national bank for agriculture and rural development. तो ये जो है बैंक इसी के तहत जो है वो एक दिल्ली में हालांकि है, इसकी मुख्यालय जो है वो दिल्ली में है। और यहाँ पर जो है कहिए कि झारखंड में भी इसका एक यहाँ पर ब्रांच होता है, हर राज्य में इसकी शाखाएं होती है। तो झारखंड में जो महामुख कहिए कि प्रबंधक हैं वो कौन नियुक्त किए गए हैं, तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर वो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। डॉक्टर एम एस राव है जो कि यहाँ पर महाप्रबंधक के रूप में नियुक्त किए गए हैं। अपनी सेवा के पिछले 30 वर्षों के दौरान डॉक्टरों ने डॉक्टर यहाँ पर जो है जो यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं एम एस राव, उन, उन्होंने उड़ीसा, यूपी, आंध्र प्रदेश और केरल में क्षेत्रीय कार्यालय में सी, उन्होंने अपना सेवा दी है और साथ ही साथ वो मणिपुर क्षेत्रीय कार्यालय के प्रभारी भी थे। उन्होंने दिल्ली के IARI Pusa से उन्होंने PhD भी की है। ठीक है, साथ ही साथ उन्होंने हॉर्टिकल्चर, बायोटेक्नोलॉजी और पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट में विशेषज्ञता भी उन्होंने हासिल की है। तो इससे पूर्व मुंबई स्थित नाबार्ड मुख्यालय में वहां पर जो है वो महाप्रबंधक के पद पर भी जो है वो रह चुके हैं। ठीक है, तो ये आप सारी बातें यहाँ पर नाबार्ड से संबंधित याद रखिएगा। इसकी स्थापना कब हुई थी? नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी, आप कमेंट करके बताइए। ठीक है, नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी वो 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को हुई थी। कब हुई थी? 12 जुलाई। ठीक है, याद रखिएगा 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को जो है वो इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, तो ये आप यहाँ पर याद रखिएगा। ठीक है, तो यार ये ministry of finance government of India के अंतर्गत आती है और इसकी स्थापना जो है वो 1982 में की गई थी। ठीक है, यानी कि आज से 40 साल पहले इसकी स्थापना की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर जो है कहाँ पर है? नई दिल्ली, नई दिल्ली में नहीं है, कहाँ पर है इसका हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में है। कहाँ पर है? मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अगला क्वेश्चन यहाँ पर है वो है आंसर ऑफ द डे। पिछले क्लासेस में आपसे जो है प्रश्न पूछा गया था, उसका हम लोग यहाँ पर आज सही आंसर देख लेते हैं। जो प्रश्न पूछा गया था कि हाल ही में जारी असर रिपोर्ट 2022 के अनुसार राज्य के कितने फीसदी स्कूलों में पेयजल की सुविधा उपलब्ध है, तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर वो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर 82.1% जो विद्यालय है वहां पर पेयजल की सुविधा उपलब्ध है। ठीक है, तो मैंने एक विस्तार से जो है वीडियो आपको डिटेल्स में प्रोवाइड कर चुका हूं असर रिपोर्ट संबंधित, तो आप उसे भी वहां पर जाकर देख सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर इसका सही आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कि 82.1% जो स्कूल है झारखंड राज्य में वहां पर पेयजल की सुविधा उपलब्ध है। और आप लोगों ने मैक्सिमम लोग सही आंसर कमेंट किए थे। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन ऑफ द डे है यहाँ पर, इसका सही आंसर आप सबको कमेंट करके बताना है। पिछले सेशन से हम लोग हर एक सेशन में एक क्वेश्चन देखते हैं ताकि आपके रिवीजन जो है वो यहाँ पर हो सके। तो क्वेश्चन यहाँ पर है वो है झारखंड के सरकारी भवनों में पिछले पांच वर्षों में कितने सोलर पावर प्लांट स्थापित किए गए हैं। ठीक है, पिछले पांच वर्षों में, क्योंकि सौर ऊर्जा पर काफी काम हो रहा है, सोलर पावर प्लांट स्थापित किए जा रहे हैं ऊर्जा एनर्जी को सेव करने के लिए। ठीक है, ग्रीन एनर्जी का हम लोग इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करना चाह रहे हैं, उसको डेवलप भी कर रहे हैं। तो पिछले पाँच वर्षों में झारखंड के सरकारी भवनों में तो कितने सोलर पावर प्लांट स्थापित किए गए हैं, तो ये आपको कमेंट करके बताना है। पहला ऑप्शन जो है वो बारह सौ पैंसठ है, दूसरा ऑप्शन तेरह सौ पैंसठ है, तीसरा ऑप्शन चौदह सौ पैंसठ है और पाँच चौथा ऑप्शन यहाँ पर पंद्रह सौ पैंसठ है। तो आप सब इसका सही आंसर कमेंट करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये थी यहाँ पर आज की झारखंड की महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS क्वेश्चंस, और उम्मीद करता हूँ कि आपको सेशन पसंद आई होगी। कुछ डाउट रहता है अगर आपको तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, आ, मैं कोशिश करूंगा कि आपके जो डाउट है उसे क्लियर करूं। और साथ ही साथ अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप वहां पर ज्वाइन हो जाइए। आपको वहां पर पीडीएफ जो है डेली शाम के सात बजे प्रोवाइड कर दी जाती है। तो पीडीएफ के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए ताकि उन लोग भी आपके जो दोस्त हैं जुड़ सके और झारखंड के महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS क्वेश्चंस देख सकें। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं कल सुबह इसी टाइम सुबह छः बजे मॉर्निंग में। तब तक आप सब अपना ख्याल रखिए और अपनी तैयारी जारी रखिए। Thank you so much for listening me.